Spin off. Spin off. Spin off के मीनिंग को ध्यान से समझिएगा। Spin off के मीनिंग को पहले इंग्लिश में समझने की कोशिश करते हैं, फिर इसका हिंदी मतलब समझते हैं। Spin off का मतलब होता है to turn a subsidiary into new or separate company by the parent company. यानी कि एक जो पेरेंट कंपनी होती है उसकी कोई सब्सिडियरी है, उसको एक अलग से कंपनी बना देना या कोई दूसरी कंपनी को बेच देना या एक अलग ही कंपनी बना देना Spin off कहलाता है। यानी कि मान लीजिए एक कंपनी है ए और उसकी एक सब्सिडियरी है, यानी कि उसी कंपनी के अंडर में काम करती है, उसी कंपनी के नाम के नीचे काम करती है कंपनी बी, और अगर वो कंपनी चाहती है कि भाई अब उसको हम अपनी कंपनी का हिस्सा नहीं रखेंगे, हम किसी दूसरे को बेच देंगे या किसी दूसरे नाम से उस बिजनेस को करेंगे, तो उसको Spin off करना कहा जाता है। इसके अलावा स्पिन यानी कि हिंदी में अगर इसकी बात करें तो इसका मतलब हो गया नई कंपनी में बदल देना या कंपनी किसी दूसरी कंपनी के नाम से बना लेना, यानी किसी एक बिजनेस को दूसरी कंपनी के नाम से बना देना। और कई बार इसका मतलब किसी कंपनी को बंद कर देना भी होता है, यानी कि Spin off का मतलब हो गया बंद करना। और एक और इसका मतलब होता है अ बाय प्रोडक्ट और accidental result of large project, यानी कि कई बार हम किसी लार्ज प्रोजेक्ट पे काम कर रहे होते हैं तो उसके जो हम उत्पाद करना चाहते थे उसके साथ कुछ और चीज़ भी बन जाती है, जो कई बार दुर्घटना से बन जाती है या कई बार अलग बन जाती है कोई चीज़, यानी कि कोई सह उत्पाद बन जाता है। यानी कि मान लीजिए हम कुछ बना रहे थे उसके साथ में कुछ और बन गया तो उसको भी Spin off कहा जाता है। इसको इन एग्जाम्पल सेंटेंसेस से और अच्छे से समझ लेते हैं। The company is trying to spin off part of its business. Company अपने कारोबार का एक हिस्सा बंद करने की कोशिश कर रही है। The company could spin off its security system business into a new company. Company अपने सुरक्षा तंत्र के कारोबार को एक नई कंपनी में बदल सकती है, एक नई कंपनी बना सकती है।
चैनल पे और भी वीडियोस हैं जिन्हें आप जाके देख सकते हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।